तो आज हम बनाने जा रहे हैं काचरे की चटपटी सब्जी की recipe, जो मिनटों में बन करके तैयार हो जाती है। और राजस्थान में हमारे यहाँ ये काचरे आसानी से अवेलेबल हैं। इस टाइम में ये सीजनल सब्जी है, तो आप ज़रूर बना करके देख सकते हैं अगर आपके यहाँ ये अवेलेबल है तो। तो सबसे पहले आपको इस तरह से फ्रेश काचरे लेने हैं और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सब्जी बनाने के लिए एकदम फ्रेश टाइट टाइट काचरे मैंने लिए हैं। और इन काचरों को सब्जी के लिए कट करने से पहले इस तरह से चख लेना है आपको, हल्का सा कट करके, जिससे ये कड़वे हैं या नहीं आपको पता चल जाए, क्योंकि कुछ काचरे जो होते हैं वो कड़वे भी होते हैं। तो सभी काचरों को कट करने से पहले इस तरह से हल्का सा कट करके चख लें, उसके बाद ही सब्जी के लिए कट करें, क्योंकि एक भी kachra कड़वा निकल गया, सब्जी में डल गया तो पूरी सब्जी ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से आपको सभी काचरों को कट कर लेना है। और ये देखिए मैंने इन सभी काचरों को अच्छे से कट कर लिया है। अब आपको गैस पर एक कढ़ाई लेनी है और इसमें आपको ऐड करना है बिल्कुल थोड़ा सा कच्ची घनी सरसों का ऑयल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं अपने किचन में सरसों का तेल यूज़ करती हूँ तो वही ऐड कर रही हूँ। तेल को आपको अच्छे से भाप निकलने तक गर्म कर लेना है और जब आपका ऑयल अच्छे से गर्म हो जाता है तब आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है या फिर एक बार के लिए आप ऑफ भी कर सकते हैं। इसमें आपको ऐड करना है हाफ़ टी स्पून जीरा और हाफ़ टी स्पून ही मैं यहाँ पर राई ऐड कर लूँगी। अगर आप हींग खाते हैं तो आप इसमें हींग भी ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पर। फिर आपको इसमें ऐड करने हैं बारीक कट किए हुए प्याज। प्याज को आपको इस तरह से अच्छे से भून लेना है। प्याज को हल्का ट्रांसपेरेंट होने तक भूनने के बाद ऐड करनी है आपको तीन से चार हरी मिर्ची, जिसे मैंने गोल स्लाइसेस में कट करके ऐड किया है। हरी मिर्च को भी आपको प्याज के साथ ही भून लेना है। और थोड़ी ही देर प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से भून लेने के बाद अब आपको इसमें ऐड कर लेने हैं काचरे, जो हमने कट करके रखे हुए थे वो आपको इसमें ऐड कर लेने हैं। और प्याज और हरी मिर्च के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भी आपको पका लेना है। काचरे को कुछ देर तक भुनने के बाद अब आपको इसमें ऐड करने हैं ड्राई मसाले। ड्राई मसालों में आपको बिल्कुल सिंपल मसाले ऐड करने हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच हम यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही आपको इसमें स्वाद अनुसार आपको नमक ऐड कर लेना है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद ऐड करना है आपको लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कलियों को अच्छे से कूट करके ये लहसुन का पेस्ट बनाया है, वो आपको इसमें ऐड कर लेना है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है लहसुन का। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। लहसुन को सब्जी में अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आपको इसे ढक करके पकाना है। इसके लिए गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो कर देना है। लो फ्लेम पर प्लेट के ऊपर आपको इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है, जिससे क्या होगा कि भाप बनेगी सब्जी में, सब्जी जलेगी नहीं और मसाले जो हैं वो अच्छे से पक जाएंगे, सब्जी अच्छे से पकेगी। और कुछ देर तक ढक करके पकाने के बाद प्लेट को हटा लें और जो प्लेट के ऊपर का पानी है वो आपको सब्जी में ही ऐड कर लेना है और इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब हम इसे फिर से ढक करके पका लेते हैं और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि जो सब्जी है वो पूरी तरह से पक करके तैयार नहीं हो जाती, जो काचरे हैं वो पूरी तरह से पक नहीं जाते।
तो थोड़ी देर और पकाने के बाद अब आपको इसे प्लेट को हटा करके चेक कर लेना है और इस तरह से आप कट करके भी देख सकते हैं ये जो काचरे हैं वो पूरी तरह से पके हैं या नहीं। तो आप देख पा रहे हैं काचरे पूरी तरह से पक गए हैं, आप इसे चेक कर लीजिएगा। और अब आपको गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और आप इस गर्मा गर्म सब्ज़ी को सर्व कर सकते हैं। ये सब्ज़ी टेस्टी होने के साथ साथ हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप इसमें थोड़ा सा मीठा सा चटपटा सा टेस्ट लाना चाहते हैं तो आप इसमें गुड़ को कूट करके डाल सकते हैं। इस तरह से लास्ट में ही ऐड करना है आपको जब सब्ज़ी पूरी तरह से पक जाए तब। और अगर आपको ओनली खट्टी सब्ज़ी पसंद है तो आप इस तरह से बिना गुड़ डाले, बिना कोई मीठा डाले भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं। वैसे भी ये बहुत बढ़िया लगने वाली है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो दोस्तों, आप इस rajasthani kachre ki sabji का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।